जय श्री राम दोस्तों, आप सभी दर्शकों का फिर से तहे दिल से स्वागत है HawkFeed News में। खबर जो मैं आप तक लेकर आया हूं वो कहीं ना कहीं आपके दिमाग के घोड़े खोलने पर आपको मजबूर कर देगी। यकीन मानिए, जो जिस तरीके से गेम खेला जा रहा है, कई बड़े-बड़े पत्रकार, यकीन मानिए दुनिया की सबसे बड़ी न्यूज एजेंसियां जो हैं उनके पत्रकार क्या गेम खेल रहे हैं, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। और कहीं ना कहीं जो सवाल है गोधरा का, गोधरा में क्या हुआ हम सब जानते हैं, उस पर बात हम बाद में करेंगे। पूरी खबर आपको बताऊंगा दिल्ली में इस समय क्या माहौल है, लेकिन सबसे पहले पोल खोलूंगा उन पत्रकारों की जो कि दुनिया के सबसे बड़े न्यूज चैनल से आते हैं, जिसका नाम है बीबीसी। उस पर भी मैं न्यूज डालूंगा, लेकिन क्या यह खबर है, क्या मामला है, जो मेरे सहयोगी हैं मैं उनसे विनती करूंगा कि आप अरुण जी एक बार दर्शकों को बताएं कि क्या यह पूरा मामला है।
देखिए, जिस तरीके से ये कहा जा रहा था कि डोनाल्ड ट्रंप, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप आएंगे और जिस तरीके से जो बवाल काटा जा रहा था दिल्ली में, तो कहीं ना कहीं यह माना जा रहा था कि अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को दिखाने की यह साजिश है, भारत को वैश्विक स्तर पर बदनाम करने की यह साजिश रची जा रही थी। लेकिन आज दो चीजें हुई। सबसे पहली बात तो मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि जिस तरीके से अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने आज सीधे सीधे तमाचा जड़ा है उन लोगों को जो ये कह रहे थे, जिनकी ये कोशिश थी कि अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के सामने हम जाकर रोना रो देंगे या उनके सामने हंगामा काट देंगे, दिल्ली को जला देंगे, तो कहीं ना कहीं वो सीएए की बात कर लेंगे या कह देंगे कि भाई भारत में मुस्लिम जो है वो असुरक्षित है। तो इस मंशा पर पानी फिर गया। और आपको बता दूं कि अब से कुछ देर पहले राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने सीधे सीधे ये कह दिया कि भारत में धार्मिक स्वतंत्रता है। लेकिन जैसा कि ध्रुव जी ने बताया कि बीबीसी, महोदय आपको बता दूं कि बीबीसी का एक पत्रकार वहां पर मौजूद था और बीबीसी के पत्रकार ने सीधे सीधे दिल्ली हिंसा को लेकर राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप से सवाल पूछ लिया। इसके बाद राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने सीधे यह कहा कि भारत में हर नागरिक को धार्मिक स्वतंत्रता है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस तरीके से जो सीएए पर मैं उनके साथ हूं, कश्मीर मसले की उन्होंने बात करी लेकिन सीएए की कोई बात नहीं करी। इसके साथ ही उन्होंने यह कहा कि भारत में जिस तरीके से हर नागरिक को धार्मिक स्वतंत्रता है वैसा कहीं भी नहीं है। मतलब सीधे सीधे ध्रुव, सीधे सीधे बीबीसी पत्रकार को तमाचा जड़ा, जो कि ये जानना चाह रहा था। दरअसल ये लोग उगलवाना चाह रहे थे राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप से कि ये शायद दिल्ली हिंसा पर कुछ बोल दें।
जी नहीं, जी नहीं, ये देखिए मैं आपको बताता हूं, बीबीसी, बीबीसी के तो कारनामे जग जाहिर हैं।
बिल्कुल।
भारत में बीबीसी किस धर्रे पर चलता है, किस प्लेटफॉर्म पर चलता है, किस पटरी पर चलता है, ये हर भारतीय वाकिफ है। अब मैं आपको बताता हूं, जैसे कि आपने बीबीसी का नाम लिया, देखिए बीबीसी क्या हिंदुस्तान का चैनल है?
बिल्कुल।
जी नहीं। बीबीसी कहां का चैनल है? ये उन अंग्रेजों का चैनल है जिन अंग्रेजों ने 100 साल तक हमको दबाया है, हमको कुचला है।
बीबीसी आज भी वही काम हिंदुस्तान में करना चाहता है। देखिए, मैं जो मंच है हॉकफीड का, हम कहीं भी बीबीसी से नहीं लड़ सकते, लेकिन हमें लड़ने की, बोलने की ताकत आप लोग देते हैं। जो हमारे दर्शक हैं, 24 लाख सब्सक्राइबर्स हैं, वो हमें ताकत देते हैं, तो सच तो हम बताएँगे, हम डरने वाले नहीं हैं। भाई, तुम बीबीसी के पत्रकार हो, अगर मेरे घर में, मेरे हिंदुस्तान में कोई मेहमान बनकर आता है और वो दुनिया का जो सबसे बड़ा मुल्क है, जो सबसे ताकतवर मुल्क है, उसका प्रेसिडेंट आता है जो कि ट्रंप हैं, और आप उनसे पूछते हैं कि दिल्ली वाली आप मसले पर पूछते हैं, तो आप क्या समझते हैं वो मूर्ख है, वो गधा है? नहीं, जो आप उनसे निकलवाना चाहते थे वो उन्होंने नहीं निकाला, क्योंकि क्योंकि अगर आप उनसे कुछ भी गलत बुलवा देते तो जो दिल्ली में जो अभी हाल हैं, जो हालात हैं, वो गोधरा से भी बुरे होते। अब मैं आता हूँ गोधरा पर दोस्तों। हम सभी ने देखा कि गोधरा में क्या हुआ। हम सभी जानते हैं कि गोधरा में गलती पहले किसकी थी, क्या वो हिंदू थे, क्या वो मुसलमान थे, मैं इस चीज पर नहीं जाऊँगा क्योंकि हम सबको यह बात मालूम है, हम बैलेंस लेकर चलते हैं सारी चीजों का। दिल्ली में क्या हो रहा है हम सब जानते हैं। भाई साहब, दिल्ली में शाहीन बाग कितने समय से बंद है, वहाँ के बच्चे, वहाँ के व्यापारी किस तरीके से परेशान है, ये हम सब जानते हैं। अब बात यह आती है कि बीबीसी, मैं आज का आपको बताता हूँ, फेसबुक पर मैं बीबीसी का एक इंटरव्यू देख रहा था। बीबीसी का एक पत्रकार बीबीसी हिंदी के लिए पत्रकारिता करने लाइव फेसबुक पर अपने उसने चैट, उसने वीडियो चालू रखी थी। अब ये बहुत ध्यान से सुनिएगा, आपके होश ना उड़ जाएँ इस बात को सुनकर, तो मेरा नाम बदल दीजिएगा दोस्तों। वो वीडियो मैं यहाँ दिखा नहीं सकता हूँ क्योंकि हम कहीं ना कहीं चाहते हैं कि ये जो दंगे भड़क रहे हैं ये ना भड़कें, लेकिन इस बीबीसी के पत्रकार ने जो किया, ये बीबीसी का पत्रकार जाता है, एक मुस्लिम बहुल इलाके में जाता है जहाँ कल पेट्रोल पंप जलाया गया था, जहाँ कल मारुति का शोरूम जलाया गया था। कहा इसने जो अपने वीडियो की शुरुआत करी, वो इसने शुरुआत करी एक जलती हुई, एक जली हुई मजार से।
बिल्कुल।
ये मजार से शुरू करता है कि देखिए दिल्ली के हालात ही हैं, सबसे पहले मजार जलाई गई। फिर इसने जब बातचीत की तो आप यकीन नहीं मानेंगे, इसने एक भी हिंदू का इंटरव्यू नहीं लिया। इसने सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम जो उधर लोकल जो रेजिडेंट थे, जो मुस्लिम लोकल जो रह रहे थे, उधर के लोकलाइट्स थे, उन सबका इसने इंटरव्यू लेता गया, लेता गया, लेता गया। और उन मुस्लिमों ने जो कहा, अब यह बात आपको बहुत ध्यान से सुनने वाली है। पहले जब इंटरव्यू लिया तो इस पत्रकार ने दिखाया, देखिए मुस्लिम कितना मासूम है, अपना घर नहीं बचा पाया, अपनी दुकान नहीं बचा पाया, अपने परिवार को लेके छत से करीब आधा किलोमीटर तक, आधा किलोमीटर तक छत से कूदता कूदता गया, अपने परिवार को बचाया, ये इसकी दुकान जल गई।
हाँ गया।
इसी बीच, इसी बीच अब ये है आपको बात बिल्कुल समझने वाली। <clears throat> इसी बीच ये जो पत्रकार है बोलता है कि ये देखिए इस इलाके में तो मंदिर भी हैं। वहीं पर ये उस मंदिर के पास पहुँचता है। इसके साथ जो भीड़ थी वो मैं आपको बता चुका हूँ, वो जो भीड़ थी मुस्लिम बहु इलाका था, तो एक मुस्लिम भाई इनके साथ साथ गए। वहाँ जाकर ये मुस्लिम भाई से पूछते हैं, देखिए मंदिर है, इसको तो कुछ नहीं हुआ। तो वो मुस्लिम भाई क्या बोलता है? वो मुस्लिम भाई बोलता है, देखिए इस मंदिर की हिफाजत मैंने की थी। वो मुस्लिम जो अभी तक ये कहता था कि मैं अपने परिवार को बचाने में असमर्थ था, मुझे ये कूद कूद कर बचाना पड़ा, हमने बड़ी मुश्किल से अपनी जान बचाई, वो मुस्लिम आखिर में कहता है कि इस मंदिर को तो हमने बचाया। अब सोच सकते हैं आप इनकी क्या मेंटेलिटी है। अगर मैं एक हिंदू हूँ या मैं हिंदू मुस्लिम की बात ही नहीं करता दोस्तों, मैं आपसे सिर्फ एक बात पूछता हूँ, अगर कभी आपके परिवार के ऊपर कुछ बन पड़ा आया, उनकी जान का रिस्क है, आपको उनको बचाना है, तो आप अपनी जान न्यौछावर करने से पीछे नहीं हटेंगे। गोधरा यही था, गोधरा में जो भी कुछ हुआ वो यही था। कब तक कोई इंसान, कोई मैं कहूँगा राम, कोई मैं कहूँगा श्याम, कब तक सहेगा, कब तक सहेगा?
गोधरा के बाद गुजरात, बिल्कुल।
नहीं सहेगा। जब बन पड़ेगी अपने परिवार पर तो इकलौता सौ से भी लड़ जाएगा, इकलौता दो से भी लड़ जाएगा, इकलौता पाँच सौ से भी लड़ जाएगा। अब ये आपको सोचना है कि क्या दिल्ली गोधरा बन रहा है या एक मासूम दबाया हुआ जिसको दबाया जा रहा था, अब वो खुलकर अपने परिवार को बचाने के लिए निकल रहा है। इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। जो दिल्ली में हुआ है वो पूरी दुनिया में हो रहा है, वो फ्रांस में हुआ, अमेरिका का जो प्रे-, जो प्रेसिडेंट ट्रंप हैं हम उनको भी जानते हैं, उनका क्या कुछ कहना है एक पर्टिकुलर कौम के बारे में। पाकिस्तान को तो हम सब जानते ही हैं, अफगानिस्तान को ही हम सब जानते हैं, लेकिन हिंदुस्तान में अब अगर ऐसा कुछ हुआ तो यकीन मानिए ये बहुत बुरा होगा। तो इसीलिए मेरी विनती है, संभल जाइए। मैं किसको कह रहा हूँ किसको नहीं कह रहा हूँ ये आप लोग खुद समझदार हैं, लेकिन अब ऐसा नहीं होना चाहिए। अरुण जी, अब मैं कहूँगा कि आप विस्तार से, लगभग हम काफी समय ले चुके हैं, लेकिन आखिरी का मैं 45 सेकंड में अरुण जी से कहूँगा कि आप दर्शकों को बताएँ कि अब हालात क्या हैं। डोनाल्ड ट्रंप आज 10 बजे जा रहे हैं और कहा यह जा रहा है कि जिस तरीके से ये जो गेम खेला गया है कि डोनाल्ड ट्रंप आएँगे तब हम सीएए के बारे में कुछ बात करेंगे, सीएए से तुरंत पहले जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप इंडिया में हम आने वाले थे उसी समय से ये सब चीजें हलचल दिख गईं। खेल अगर ट्रंप के आने से पहले हो सकता है तो हिंदुस्तानी सरकार है ये, ये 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 अमित शाह हैं, यहाँ मोदी हैं।
ट्रंप के जाने के बाद भी हो सकता है।
ट्रंप के जाने के बाद तो फिर सोचिए क्या होगा।
बिल्कुल।
आपको जितना गंदा करना था, जितना गंदा गेम खेलना था, आपने खेल लिया।
मेरे घर में मेहमान आया हुआ है और आप मेरे घर को बर्बाद करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अब देखिए मेहमान जा रहा है, अभी तक तो कुछ नहीं है, लेकिन संभल जाइए। मैं ये उन दंगाइयों से बात कर रहा हूं जो भी दंगाइयां हैं, मुझे नहीं पता वो हिंदू हैं कि मुस्लिम हैं, मैं अपनी वीडियो में काफी कुछ बता चुका हूं आपको, लेकिन संयम बरतें और जो भी गड़बड़ कर रहे हैं उनको मेरी, मैं चेतावनी तो नहीं दे सकता, लेकिन हाथ जोड़कर विनती है, अब संभल जाइए। अरुण जी, अब मैं कहूंगा आखिरी तीस सेकंड में आप दर्शकों को बता दीजिए क्या है पूरा मामला, अब क्या होने वाला है। और देश हित चैनल है हॉकफीड, तुरंत सब्सक्राइब कर लें। आपका सब्सक्रिप्शन मुझे ताकत देता है कि मैं आपके सामने पोल खोल कर रख दूं दोगले पत्रकारों की, चाहे वो बीबीसी हो, चाहे वो कोई भी दुनिया का चैनल क्यों ना हो। ताकत आप देते हैं, सब्सक्राइब कर लें, वीडियो शेयर कर दें। आखिरी तीस सेकंड में सुन लीजिए क्या है पूरा मामला।
देखिए, मैं अभी आपको बता दूं कि इस आपसे कुछ देर पहले दिल्ली पुलिस ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और इसमें यह बताया गया कि अब तक जो दिल्ली में जो हिंसा का जो मामला है उसमें 10 लोगों की मौत हो चुकी है और तकरीबन 150 से ज्यादा लोग घायल हो चुके हैं। हालात अभी भी तनावपूर्ण बने हुए हैं और कई जगहों पर आज भी हिंसा की खबरें आई हैं दिल्ली में, लेकिन डिप्लॉय कर दी गई हैं सैंतीस पैरामिलिट्री फोर्सेस की कंपनीज को डिप्लॉय कर दिया गया है। इसके अलावा खबरें यह भी आ रही हैं कि रात 10 बजे के बाद और भी कंपनीज को डिप्लॉय किया जा सकता है। इसके अलावा 10 इलाकों में, उत्तर पूर्व के 10 इलाकों में धारा 144 लागू कर दी गई है, वो भी एक महीने के लिए। तो ये फिलहाल हालात बने हुए हैं। रात को 10 बजे के बाद हालात पलटेंगे, जैसा कि ध्रुव ने बताया।
बिल्कुल बिल्कुल दोस्तों, चलिए मैं अभी यहीं आपसे विदा चाहूंगा।
बिल्कुल ध्रुव।
आपसे यही कहूंगा, दिल्ली के जो लोग, ये वीडियो आपको शेयर करनी है, जो भी दिल्ली में हो रहा है, संयम बरतें, इन सब चीज़ों से कुछ नहीं हासिल होने वाला है। हाँ, फिर मैं यही कहूंगा, देखिए चीज़ें गड़बड़ होती हैं, गलत होती हैं, लेकिन आपको संयम बरतने की ज़रूरत है, तो संयम बरतें। ये हॉकफीड की आपसे विनती है, देश हित चैनल है, देश की संपदा का ख्याल रखें। बहुत मुश्किल से आपके हमारे टैक्स से ये सब चीज़ें मिलती हैं, इनको बर्बाद ना करें दोस्तों। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही, आपसे अब विदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।